दोस्तों एक्सेल की इस अमेजिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम देखेंगे वो क्वेश्चंस जो कि इंटरव्यू में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। आज के इस वीडियो में आप देखोगे जो कॉमन क्वेश्चंस होते हैं, बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, साथ ही जो एडवांस लेवल क्वेश्चंस होते हैं इंटरव्यू से रिलेटेड, वो सभी क्वेश्चंस को मैं कवर करने वाला हूं। उन सभी क्वेश्चंस के क्या आंसर होंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, नहीं लगे, समझ में नहीं आए तो इस वीडियो को डिसलाइक करें। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे मैं एक चीज आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ पे टोटल फाइव स्लाइड ऑफ क्वेश्चन है मेरे पास, जो कि यहाँ पे सबसे पहला जो हमारा टर्म है वो है कॉमन क्वेश्चन, जो कि सबसे ज्यादा पूछा जाता है। मतलब 99% ले लो कि ये क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन तो आपसे जरूर पूछेंगे। इसके बाद आएगा हमारा थोड़ा सा एडवांस लेवल, जो कि पाइवट टेबल है, वी लुकअप है, कंडीशनल स्टेटमेंट है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग है। तो काफी सारे क्वेश्चंस है जो कि इसमें हम कवर करने वाले हैं। सो यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत करते हैं कॉमन क्वेश्चन जो कि सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। सबसे पहला बहुत ही सिंपल सवाल कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है क्या। देखो जाहिर सी बात है कि अगर आप कहीं इंटरव्यू देने जा रहे हो तो सबसे पहला टर्म वही होता है जिस चीज से रिलेटेड आप इंटरव्यू दे रहे हो, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। और वो आपसे कॉमनली सवाल पूछ लेता है कि एमएस एक्सेल क्या है। I know कि आप सबको आंसर पता है, फिर भी एक रिवीजन के तौर पे ही इस क्वेश्चन को ले लेते हैं। सबसे पहली चीज कि Microsoft Excel is a spreadsheet program developed by Microsoft corporation. यहाँ पे इस डेफिनेशन में हमने एक चीज यूज करी है जो कि है स्प्रेडशीट प्रोग्राम। कई बार इंटरव्यूअर आपसे यही पूछ लेगा कि ये जो आपने स्प्रेडशीट बोला है ये है क्या। सो बेसिकली जो एक्सेल में आप शीट देखते हो, ये जो पूरी आपकी शीट है, इसे बोला जाता है स्प्रेडशीट। इसी वजह से इसे स्प्रेडशीट प्रोग्राम बोला जाता है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे इट कंटेन्स मेनी फीचर्स, जैसा कि हमें पता है एक्सेल काफी सारे फीचर्स है जिसकी मदद से आपका कैलकुलेशन इजी हो जाता है, आप डेटा को इजीली मैनेज कर सकते हो। साथ ही यहाँ पे हम बात करें तो आप डेटा को इजीली एनालाइज कर सकते हो, कैलकुलेशन कर सकते हो, इजीली रिपोर्ट्स वगैरह मेंटेन करते हो। That is why we prefer Excel. या फिर हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो वो एक्सेल को इसलिए प्रेफर करते हैं क्योंकि उसकी मदद से वो अपने कंपनी का सारा हिसाब किताब मेंटेन कर सके। सो आई होप कि हमारा पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है डिफाइन रो एंड कॉलम। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है बट सबसे ज्यादा पूछा जाता है। अब यहाँ पे आप बोल रहे हो कि रो और कॉलम को क्या डिफाइन करना है, तो उसे डिफाइन करना पड़ता है। देखो सबसे पहले जो ये आपका अल्फाबेटिक रो यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये जो अल्फाबेटिक सेक्शन है, ये है आपका कॉलम। सो इसका आंसर होगा an alphabetic bar in Excel sheet is a column, जो कि ये है, and a numeric bar in Excel sheet is row. तो ये पोर्शन क्लियर हुआ। इसके साथ ही जैसे आप इसका जवाब देते हो तो एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। कई बार आपने नोटिस किया होगा कि एक एक्सेल शीट में कितने रो और कितने कॉलम होते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो ना A B C D E F, तो ये टोटल कितने कॉलम है या ये टोटल कितने रो है। तो जब आप इस पे क्लिक करोगे तो ये आपको बताएगा कि एक एक्सेल शीट में दस लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर रो होती है और सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम होती है। सो आई होप कि इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको मिल गया होगा।
अब यहाँ पे बात करते हैं तीसरे टर्म से कि number of row and column, ये तो मैं आपको बता ही चुका हूं। व्हाट इज सेल? तो इसका सिंपल आंसर है कि अब बॉक्सेस इन एक्सेल शीट, ये जितने भी बॉक्स आप देख पा रहे हो, अब boxes in Excel sheet is called cell. तो ये सभी क्या है, हमारे सेल है। जितने भी डब्बे आप देख रहे हो वो क्या है, सेल है। या फिर आप ये भी बोल सकते हो कि जब रो और कॉलम का इंटरेक्शन होता है तो उसकी वजह से बॉक्सेस क्रिएट होते हैं और उन्हीं बॉक्सेस को हम सेल बोलते हैं। सो आई होप कि इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं define name box. Name box क्या है? तो ये जो पोर्शन आप देख पा रहे हो ये, ये है नेम बॉक्स, और इसके डेफिनेशन क्या होगी, a name box tells the active cell location. कहने का मतलब जैसे कि अभी मैं किस सेल पे हूं, मैं इस वाले सेल पे हूं जिसका नाम क्या है, जी ट्वेंटी टू। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि नेम बॉक्स मुझे क्या बता रहा है कि अभी मेरी लोकेशन क्या है, जी ट्वेंटी टू। जैसे मैं कहीं और मूव ऑन होऊंगा तो यहाँ पे जो नेम बॉक्स है वो बताएगा कि अब आप कहाँ हो, डी ट्वेंटी थ्री पे हो। तो इसका सिंपल आंसर क्या है, name box tells the location of active cell. इतना क्लियर? सो आई होप कि जो हमारे कॉमन क्वेश्चंस है वो आपको क्लियर हो गए, पांचों के पांचों कवर हो गए। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो की है पिवट टेबल। कुछ लोग पाइवट टेबल बोलते हैं, कुछ लोग पिवट टेबल बोलते हैं। तो सिंपल में पाइवट टेबल जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है और इंटरव्यू में सबसे ज्यादा पूछा जाता है, कई बार आपको प्रैक्टिकल भी दे दिया जाता है। अब ये है क्या और क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? सबसे पहली चीज तो मैं आपको बता दूं कि ये जो पाइवट टेबल है ये एक बहुत ही पावरफुल टूल है और ये इसलिए इतना कंसिडर किया जाता है क्योंकि जब आपके पास एक लार्ज नंबर ऑफ डेटा है और उस डेटा को आपको इजीली एनालाइज करना है या फिर रिपोर्ट में कन्वर्ट करना है या फिर उसे इजीली एक्सप्रेस करना है, तो उसके लिए आप पाइवट टेबल का यूज करते हो। आप इसके डेफिनेशन भी देखोगे, so a pivot table is a powerful tool which use to calculate, use to calculate, summarise and analyse data that lets you see comparison, जिसकी मदद से आप कंपैरिजन देख सकते हो, and help you to understand, समझने में या समझाने में आपको आसानी होती है। अब ये चीज ज्यादा अच्छे से तब क्लियर होगी जब मैं इसका एक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन आपको शो करूंगा। तो सबसे सिंपल हम आ जाते हैं अपने एक्सेल शीट में। अब यहाँ पे कोई सा भी एक डेटा ले लेते हैं, जैसे कि मेरे पास सपोज ये डेटा है सैलरी शीट का, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब ये जो सैलरी शीट है वो काफी बड़ी है, यहाँ पे तो फिर भी मैंने थोड़ी सी चीजें लिखी हुई है। मान लीजिए कि काफी बड़ा डेटा है आपके पास, राइट, अटेंडेंस शीट है या कुछ और बड़ा समरी बना रखा है आपने, पूरे महीने का स्टॉक मेंटेन किया हुआ है, इस तरीके से डेटा है और उस डेटा में कुछ पार्टिकुलर चीजें ही आपको एनालाइज करनी है, तो वहां पे आप पाइवट टेबल का यूज कर सकते हो। देखो कैसे, सबसे पहले तो जिस डेटा पे आपको पाइवट टेबल अप्लाई करना है उस डेटा को सिलेक्ट करेंगे। ट्रिक मैंने बताया हुआ है कि यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट किया, डाउन एरो किया, डाउन तक सेलेक्ट, राइट एरो किया, राइट तक सेलेक्ट, जहां तक डेटा फैला हुआ है।
सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट में जाइए और यहाँ पे पाइवट टेबल का ऑप्शन आपको मिलता है, आप इस पर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद ये पूरी रेंज को सेलेक्ट करेगा और आपसे पूछेगा कि आप जो पाइवट टेबल इंसर्ट करना चाहते हो कहाँ करना चाहते हो, इसी शीट में या फिर किसी नई वर्कशीट में। तो हम नई वर्कशीट करेंगे ताकि उसका कोई असर इस पे ना पड़े। हम ओके कर देते हैं। जैसे मैं ओके करता हूँ, देखो यहाँ पे नई शीट आ गई, प्रॉपर ब्लैंक है, लेकिन यहाँ पे एक पाइवट टेबल फील्ड आ गया है। अब वहां पे आपने देखा मेरे पास काफी सारी चीजें थी, लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ कुछ चीजें ही एनालाइज करना चाहता हूँ या फिर एक्सप्रेस करना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ पे किया आईडी नंबर। अब आईडी नंबर आ रहा है इस तरीके से, हम रख लेते हैं इसे यहाँ पे, यहाँ वैल्यूज में था, मैंने इसे रो में कर लिया तो इस तरह से आ गया। इसके बाद आईडी नंबर के आगे मैं नेम ले लेता हूँ, तो यहाँ पे देखो 101 किसकी आईडी है, राहुल की, 102 राजेश की, इस तरह से डेटा आ गया। अब मुझे सारा कुछ नहीं देखना कि सैलरी कितनी है, ओवर टाइम कितना है, क्या है, नहीं, मुझे बस ये देखना है कि इनकी इस महीने कितनी अटेंडेंस आई है, तो यहाँ पे आ गया इनका अटेंडेंस, ठीक है। या फिर मुझे ये देखना है कि इस बार इन सब की जो है वो डीए कितनी बनी है, तो ये आ गया डीए। या फिर मुझे देखना है कि इनकी प्रॉपर ग्रॉस सैलरी कितनी है, तो वो आ गया ग्रॉस सैलरी। तो टोटल हम कितना ग्रॉस सैलरी बांट रहे हैं इस बार, ये यहाँ पे आ गया। इसके अलावा अगर आपको देखना है कि इन हैंड सैलरी कितनी जा रही है, तो वो यहाँ पे आ रही है। तो इस तरह से आप एक, अगर आपके पास बड़ा डेटा है तो उस बड़े डेटा को आप इजीली समराइज कर सकते हो पिवट टेबल की मदद से। और यहाँ पे काफी सारी चीजें आ रही है, जब आप पाइवट टेबल को अच्छे से समझते हैं तो इसमें काफी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। आप यहाँ डिजाइन में जाओगे, यहाँ पे ग्रैंड टोटल आ रहा है, आपको ये नहीं चाहिए, आप यहाँ पे इसे हटा सकते हो। इसके बाद ये रिपोर्ट लेआउट में जाके आप इसे कॉम्पैक्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, आउटलाइन फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, टेबुलर फॉर्म है, अलग-अलग फॉर्म्स आपको मिलते हैं जिसमें आपको डेटा को मैनेज करना, आप उसमें इसे कन्वर्ट कर सकते हो। और यहाँ पे आप देखोगे डबल डबल आ रहा है, आपको ये सब टोटल नहीं चाहिए तो आप do not show sub total कर दो, तो ये सिंगल सिंगल एंट्री यहाँ पे शो करेगा। तो इस तरह से आपको एक, आपके पास अगर बड़ा डेटा है, उस डेटा को आपको इजीली समराइज करना है, एनालाइज करना है, उसके लिए पाइवट टेबल का यूज होता है। तो आई थिंक कि अगर आप पाइवट टेबल अच्छे से समझना चाहते हो तो इससे रिलेटेड वीडियो भी प्लेलिस्ट में है, उसे आप पूरा इंडिविजुअल समझोगे। अगर आपको नहीं आता है तो आपको इंडिविजुअल समझना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं इसमें जो कि एक पोर्शनेबल वीडियो में कवर अप नहीं किया जा सकता। सो, वैसे मैंने आपको बता दिया कि पाइवट टेबल का मेन यूज क्या है, आपको डेटा एनालाइज करना है, एक्सप्रेस करना है या समराइज करना है, तो उसके लिए हम पाइवट टेबल का यूज करते हैं। सो आई होप कि ये पोर्शन आपको क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरे टर्म की, जो कि इंटरव्यू का सबसे पावरफुल टर्म है और ये बहुत ही कॉमन है, वी लुकअप। आप सबको पता है कि वी लुकअप एक ऐसा टर्म है जो कि हमेशा बोलते हैं कि इंटरव्यू में पूछेंगे ही पूछेंगे। और इससे रिलेटेड अभी आई थिंक कि कुछ टाइम पहले ही मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने वी लुकअप के सारे टाइप्स अपलोड किए हुए हैं। आप प्लेलिस्ट में उस वीडियो को देख सकते हो या फिर ऊपर आई बटन पे भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा।
अब यहाँ पे वी लुकअप की अगर हम बात करें तो वी लुकअप का पूरा मतलब होता है वर्टिकल लुकअप। अगर आपके पास एक लार्ज नंबर ऑफ डेटा है, मैं बोलूँ कि आपकी कंपनी में 5000 लोग काम करते हैं और उन 5000 में से आपको किसी भी एक बंदे का डेटा ढूंढना है, तो वो काम आप बड़ी आसानी से कर सकते हो वी लुकअप से। आई होप कि ये चीज़ आपको भी पता होगी। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इंटरव्यू की, तो पहले तो बड़ा ही सिंपल था कि एक सिंपल वी लुकअप पूछते थे, वी लुकअप क्या होता है, लेकिन वी लुकअप बहुत ही कॉमन हो चुका है। तो इंटरव्यू टफ करने के लिए आज के टाइम में जो पूछा जाता है वो है कुछ सवाल जो कि आपके सामने है, वो है डबल वी लुकअप। सबसे ज्यादा कंसिडर किया जाता है कि डबल वी लुकअप क्या है, इसकी जरूरत क्यों पड़ती है। अब यहाँ पे हम बात करें या फिर आपसे पूछ लिया जाएगा ये वाला जो सेकंड वन है, V lookup on all columns at once. अगर आपने सिंपल वी लुकअप अप्लाई किया होगा तो आपने देखा होगा कि आप पहले एक कॉलम के लिए वी लुकअप लगाओगे, फिर दूसरे कॉलम, फिर तीसरे कॉलम, या फिर आपने डेटा फिक्स किया उसे ड्रैग कर दिया। आज के टाइम में इंटरव्यू में एक ट्रिक है, रिसेंटली एक पर्सन भी गए थे, उन्होंने मुझे बताया था। तो ये ट्रिक है कि आपसे ये बोला जाता है कि आपको एक ही सेल पे वी लुकअप लगाना है और कोई शॉर्टकट प्रेस करना है कि एक ही बार सभी कॉलम्स पे वी लुकअप अप्लाई हो जाए। तो वो चीज जो है वो है V lookup on all columns at once. तो यहाँ पे पांच टर्म आपको दिख रही है, simple V lookup, V lookup on all columns at once, V lookup on multiple sheet, V lookup on multiple workbook और डबल वी लुकअप। तो ये जो सारे टर्म्स है ये मैंने प्रॉपर कवर किया एक वीडियो में, ऊपर आई बटन में आपको लिंक दिख रहा होगा, या फिर नॉर्मली आप प्लेलिस्ट में भी जाके इस पूरी वीडियो को कवर अप कर सकते हो। ये सारी की सारी चीजें बिल्कुल ब्रीफ में मैंने वहां पे समझाया हुआ है। सो आई होप कि ये जो पोर्शन है वो आप वहां से कवर कर सकते हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की जो कि बहुत ही फेमस है, वो है कंडीशनल स्टेटमेंट। आई थिंक अगर एक्सेल में हम सबसे ज्यादा किसी चीज को यूज करते हैं ऑन, अगर हमारे पास कोई डेटा है उसमें हमें फॉर्मूला वगैरह मिक्स करना है, तो वो है कंडीशनल स्टेटमेंट। और इसमें सबसे पॉपुलर है if function. If आप सबने यूज किया होगा, आपसे पूछ लिया जाएगा इंटरव्यू में कि व्हाट इज if function या इफ फंक्शन का क्या रोल प्ले है। सो इफ फंक्शन एक ऐसा स्टेटमेंट है, एक ऐसा फॉर्मूला है जिसकी मदद से आप किसी भी कंडीशन के बिहाफ पे एक ट्रू और एक फॉल्स वैल्यू निकाल सकते हो। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं विद प्रैक्टिकल। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं बात करूं कि मेरे पास एक डेटा है, ये स्कूल का रिजल्ट है सपोज, ठीक है, एंड अभी मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखो कि मैंने क्या किया है, मैंने पास और फेल निकाला हुआ है। तो मैं इस फॉर्मूले को जब एडिट मोड खोलता हूँ तो ये है मेरी कंडीशन। यहाँ से देखो ये एक कंडीशन मैंने डाली है कि अगर सभी मार्क्स में से कोई भी मार्क्स अगर 33 से छोटा है, इट मीन्स क्या है, वो फेल है, और अगर सारे मार्क्स 33 से ऊपर है तो वो क्या है, पास है। तो हमने यहाँ पे क्या किया है कि एक कंडीशन लगाई है, जो कि हमारी कंडीशन है कि सभी सब्जेक्ट में 33 से ज्यादा ही होना चाहिए। तो अगर हमारी कंडीशन फुलफिल है तो भैया वो पास है, कंडीशन फुलफिल नहीं है तो फेल है। तो एक कंडीशन जिसके आधार पे एक ट्रू वैल्यू, एक फॉल्स वैल्यू, ये है हमारा इफ स्टेटमेंट, इफ फंक्शन या इफ फॉर्मूला, जो भी आप चाहो बोल सकते हो।
अब यहाँ पे जो इंटरव्यू में एक ज्यादा चीजें कंसिडर की जाती है वो है नेस्टेड इफ। मतलब इफ फंक्शन तो आप क्लियर हो गया, लेकिन आपसे पूछ लिया जाएगा कि भाई नेस्टेड इफ क्या होता है या इफ और नेस्टेड इफ में क्या फर्क है। तो देखो इफ का यूज तो मैंने आपको बताया कि आपके पास एक कंडीशन है और एक कंडीशन के बिहाफ पे आपको एक ट्रू वैल्यू निकालनी है चाहे वो पास हो, और एक फॉल्स वैल्यू निकालनी है जो कि फेल हो। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि आपके पास मल्टीपल कंडीशंस है, कहने का मतलब जैसे कि अगर मैं डिवीजन की बात करूं तो एक कंडीशन ये है कि अगर स्टूडेंट के 60 या 60 से ज्यादा है तो वो फर्स्ट है, अगर उस स्टूडेंट के 45 है 45 से ज्यादा है तो सेकंड है, अगर उस स्टूडेंट के 33 है 33 से ज्यादा है तो थर्ड है, और 33 से भी कम है तो फेल है। तो यहाँ कितनी कंडीशन है, चार कंडीशन है, यानी कि एक इफ के अंदर एक और इफ, एक इफ के अंदर एक और इफ, मतलब इफ के अंदर ही जब आप इफ का यूज करने लग जाते हो तो वो होता है नेस्टेड इफ। इस फॉर्मूले को मैं एक बार आपको शो करता हूँ। ये हमारा फॉर्मूला है और मैं इसे थोड़ा सा यहाँ पे इस तरीके से बड़ा कर लेता हूँ, तब शायद आपको ये समझने में ज्यादा आसानी होगी। ये देखो, ये है हमारा फॉर्मूला। मैंने यहाँ पे क्या किया मैं आपको समझाता हूँ। मैंने यहाँ पे ये किया है कि अगर इसके जो भी परसेंटेज है, ये रही परसेंटेज, अगर वो 60 है, 60 से ज्यादा है तो फर्स्ट, 45 है, 45 से ज्यादा है सेकंड, 33, 33 से ज्यादा है थर्ड, और 33 से भी कम है तो फेल। और यहाँ देखो ये है हमारा मेन इफ जो हमने शुरू किया, उसके अंदर एक और इफ ले लिया, फिर उसके अंदर एक और इफ है, फिर उसके अंदर एक और इफ है, उसके अंदर एक और इफ है। तो जब आप इफ के अंदर ही और इफ यूज करते हो तो उसे नेस्टेड इफ बोलते हैं। अब यहाँ पे इस फॉर्मूले को मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला, ऑलरेडी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, तो प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो है, वहां से देखोगे तो ज्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगा। सो नॉर्मली ये सभी वीडियोस जो हैं वो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, एक्सेल की प्लेलिस्ट में चैनल में आपको मिल जाएगा। अब वहां से अगर आपको ये चीज नहीं आती है तो आप वहां से कवर अप कर सकते हैं। सो आई होप कि क्लियर हो गया होगा कि जो सिंपल इफ है वो हमारा इफ स्टेटमेंट है, और इफ के अंदर ही जब आप मल्टीपल इफ यूज करते हो तो उसे हम बोलते हैं nested if function. So I hope कि पोर्शन आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जो कि है कंडीशनल फॉर्मेटिंग। अब यहाँ पे सवाल आता है कंडीशनल फॉर्मेटिंग क्या होती है। देखो फॉर्मेट से आप समझ गए होंगे कि उसमें कोई भी कलर या फिर कोई भी इफेक्ट अप्लाई करना, ये है पार्ट ऑफ फॉर्मेटिंग। और कंडीशनल मतलब जैसे आपकी कंडीशन हो, तो किसी भी कंडीशन के बिहाफ पे अगर आपको डेटा को फॉर्मेट करना है उसी को हम कहते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग। डेफिनेशन आपके सामने लिखी है, बट इजी इजी वे में मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब यहाँ पे इसी चीज को मैं आपको इजीली एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। सिंपल मान लीजिए कि आपके पास ये कोई भी एक डेटा है, ये रहा हमारे पास एक डेटा है, मैं इसे भी यहाँ पे ड्रैग ऑन कर देता हूँ ताकि हमारे पास डेटा का क्राइटेरिया बढ़ जाए, ठीक है। तो ये हमारे पास एक डेटा है इस तरह से। अब यहाँ पे मैंने सभी बच्चों के जो टोटल नंबर है उनको सेलेक्ट कर लिया और मुझे देखना है कि क्या इसमें कोई नंबर 33 से कम तो नहीं आया हुआ है। जो जो नंबर 33 से कम है मैं उसे हाईलाइट कर लेता हूँ शॉर्ट में। तो कैसे करेंगे, आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाओ, हाईलाइट सेल्स रूल्स है, इसमें गए आप और यहाँ एक ऑप्शन मिलता है लेस देन का, आप इसमें चले गए सिंपल, और मैंने बोला जिस बच्चे के भी 33 से कम है उसको हाईलाइट कर दो। तो यहाँ पे देखो 33 से कम सिर्फ इन दो बच्चों के मार्क्स आए हैं, 22 और 24। और मुझे जिस कलर में भी इसको हाईलाइट करना है, रेड में, येलो में, ग्रीन में, या जिसमें भी आप करना चाहो आप इसे कर सकते हो, और मैं इसे ओके कर देता हूँ। तो अब यहाँ पे मुझे एक एक करके ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ी, मैंने सिर्फ यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग अप्लाई किया और मुझे एक ही बार में पता चल गया कि यहाँ पे कौन वो बच्चे हैं या कौन वो नंबर हैं जो कि 33 से कम है। इसी के साथ ही मान लो कि आपको ये देखना है, ये पूरा डेटा आपका, और मुझे ये करना है कि इसमें जो जो बच्चे फेल हैं मुझे उसको हाईलाइट करना है, जो भी बच्चा फेल है। तो यहाँ पे सिंपल आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग में चले जाओ, हाईलाइट सेल्स रूल्स में गए और यहाँ टेक्स्ट दैट कंटेन ये ऑप्शन मिला मुझे। मैंने यहाँ पे लिखा जहां जहां फेल लिखा है, देखो फेल लिखा ये हो गया, ओके कर दिया, ये आ गया। अब यहाँ पे मुझे भी अगर यहाँ पे कोई चीज शो करना है, जो जो बच्चे फर्स्ट आए उन पे कोई चीज अप्लाई करनी है, मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गए और यहाँ जाने के बाद आप यहाँ पे टेक्स्ट दैट कंटेन में जाके यहाँ पे लिख दो फर्स्ट, ये लिखा मैंने, और इसका जो कलर है वो हमने कर दिया ग्रीन। आप देखो ये आ गया। तो जो जो बच्चे फर्स्ट आए हैं उनके हमने कंडीशनल फॉर्मेटिंग कर दी। इसी तरीके से आपके जो डेटा है उन पे अगर आपको कोई चीज अप्लाई करनी है, अट्रैक्टिव लुक देना है, तो वो आप कर सकते हो। जैसे परसेंटेज है, यहाँ गए कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गए और यहाँ पे आपको मिल गया ये डेटा बार्स का ऑप्शन। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ये कोई भी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि आप एनालाइज कर पा रहे होंगे इसका मेन रोल क्या है, जिसके नंबर ज्यादा उसमें हाईलाइटिंग ज्यादा दिख रही है, जिसके नंबर कम है उसमें हाईलाइटिंग कम दिख रही है। तो इस तरीके से अलग-अलग बेसिस पे आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हो। सो आई होप कि ये जितने भी क्वेश्चंस थे जो मैंने आपको बताए वो आपको समझ में आए होंगे। अगर आपको किसी भी क्वेश्चंस में डाउट है या फिर आप प्रिपेयर नहीं है तो उनसे रिलेटेड आप प्रिपरेशन जरूर करें। जो भी क्वेश्चंस मैंने आपको बताए हैं वो आप खुद भी देख के समझ गए होंगे कि कितने इंपॉर्टेंट है और इजीली इंटरव्यू में यही क्वेश्चन ज्यादातर कंसिडर किए जाते हैं। सो आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.